नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं आज तक। कोरोना के खिलाफ हिंदुस्तान ने कमर कस ली है, लेकिन दिल्ली में कोरोना से पहली और देश में दूसरी मौत के बाद दहशत और बढ़ गई है। देश भर में कोरोना को हराने की एक मुहिम सी शुरू हो गई है। कई राज्यों में स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए हैं, यहां तक कि IPL को भी पंद्रह अप्रैल तक टाल दिया गया है।
खाली हो गए मॉल, सिनेमा हॉल में लटका ताला, सूने पड़े बाजार, सरकार चौकन्नी, प्रशासन मुस्तैद, शहर शहर कोरोना Curfew का कहर। देश के तमाम शहरों की रंगत ही बदल गई है। महानगरों के जिन बाजारों और मॉल में हर वक्त लोगों की भारी भीड़ रहती थी, वहां सूनापन का बाजार है, सन्नाटा है। जी हां, ये कोरोना की दहशत है जिसकी चपेट में इस वक्त पूरा हिंदुस्तान है। अब तो कोरोना से दिल्ली में कोरोना से पहली मौत हो गई है और देश में दूसरी। इस जानलेवा वायरस ने देश की रफ्तार को मानो रोक दिया है। उत्तर में जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में तमिलनाडु तक कोरोना का असर है, लेकिन कोरोना को हराने की तैयारी भी पूरी है। भारत में आंकड़ा पचासी के पार जा चुका है। देश के नौ राज्यों में सभी स्कूल कॉलेज बाईस मार्च से इकतीस मार्च तक बंद किए जा चुके हैं। महाराष्ट्र में मुंबई और नागपुर समेत पांच शहरों में सभी सिनेमा हॉल, जिम और स्विमिंग पूल को बंद कर दिया गया है। सभी राज्यों में कोरोना हेल्पलाइन जारी की जा चुकी है। लखनऊ और कोलकाता में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच होने वाले दोनों वनडे मैचों को बी सी सी आई ने रद्द कर दिया है। IPL टूर्नामेंट को भी पंद्रह अप्रैल तक टाल दिया गया है, जबकि दिल्ली में IPL का एक भी मैच नहीं होगा। खेल से लेकर मनोरंजन की दुनिया में कोरोना ने अपनी घुसपैठ कर ली है। हालांकि सरकार ने कोरोना को हराने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, वित्त मंत्रालय और वाणिज्य मंत्रालय के सचिवों को निर्देश दिया है कि हर रोज वो इस बीमारी पर अपडेट लें। और तो और खुद प्रधानमंत्री मोदी ने कैबिनेट की बैठक में कोविड नाइनटीन के हालात की जानकारी ली। कोरोना को हराने के लिए सरकार और प्रशासन को कई बड़े और कठोर फैसले करने पड़े हैं। मकसद सिर्फ एक, कोरोना को हरा कर रहेगा हिंदुस्तान। आज तक ब्यूरो।
कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में दिल्ली और महाराष्ट्र में सख्त एहतियाती कदम उठाए गए हैं। दिल्ली में जानलेवा वायरस से पहली मौत हुई है। अड़सठ साल की एक महिला ने आर एम एल अस्पताल में दम तोड़ दिया है। उधर महाराष्ट्र के पांच शहरों में जिम, थिएटर और स्विमिंग पूल बंद कर दिए गए हैं।
दिल्ली में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीज की मौत हो गई। ये दिल्ली में इस बीमारी से होने वाली पहली मौत थी। अड़सठ साल की महिला ने दिल्ली के आर एम एल अस्पताल में दम तोड़ दिया। बुजुर्ग महिला को अपने बेटे से संक्रमण हुआ था, जो विदेश से लौटा था। हालांकि इस महिला को कोविड नाइनटीन से संक्रमण के अलावा कुछ और गंभीर बीमारी भी थी।
देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना वायरस से मौत का पहला मामला सामने आया। उनहत्तर साल की एक महिला की दिल्ली के आर एम एल अस्पताल में मौत हो गई है और इसकी वजह कोरोना वायरस है। दरअसल महिला और उनके बेटे को सात मार्च को दिल्ली के आर एम एल अस्पताल में भर्ती कराया गया था। आ, महिला का जो बेटा है उसने हाल ही में विदेश यात्राएं की थी, वो स्विट्जरलैंड और इटली गया था, जिस, जिसके बाद वो घर लौटा तो मां और बेटे दोनों को बुखार हो गया और उसके बाद उनको दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनकी जांच हुई और दोनों को कोरोना वायरस की पुष्टि हुई।
दिल्ली में कोरोना के छह कंफर्म मामले थे, जिनमें से एक महिला की मौत हो गई। वहीं इन सब के बीच दिल्ली में तमाम एहतियाती कदम उठाए गए हैं। सभी स्कूल कॉलेज इकतीस मार्च तक बंद कर दिए गए हैं। सिनेमा हॉल भी इकतीस मार्च तक बंद रहेंगे। I P L के मैच समेत सभी खेल आयोजन पर पाबंदी लगा दी गई है।
हमने जितने भी कदम उठाने थे इस बारे में, स्कूल बंद करने थे, स्विमिंग पूल्स बंद करने थे, सिनेमा हॉल्स बंद करने थे, I P L match रोकना है, वो सब कदम हम लोग उठा रहे हैं। इसमें आप सब लोगों को थोड़ी तकलीफ भी हो रही होगी, लेकिन हम सब लोगों की सेहत के लिए ये सभी कदम ज़रूरी हैं।
इनके अलावा दिल्ली मेट्रो को सैनिटाइज करने का काम लगातार जारी है। राजीव चौक मेट्रो स्टेशन पर मेट्रो ट्रेन के हैंड ग्रिल्स को सैनिटाइजर से साफ किया जा रहा है।
राजीव चौक मेट्रो स्टेशन, जहां से लाखों लोग रोजाना निकलते हैं, वहां पर किस तरह से कोरोना वायरस को लेकर एहतियात बरती जा रही है वो आप साफ तौर पर तस्वीरों में देख सकते हैं। ये देखिए किस तरह से सैनिटाइजर के जरिए और दूसरे तमाम तरीकों के जरिए जो ये ग्रिलिंग है उसे साफ करने की कोशिश की जा रही है और ऐसा चौबीसों घंटे किया जा रहा है। दूसरी तरफ आपको बता दें कि अक्सर जब लोग यहाँ से निकलते हैं तो इस हैंड ग्रिलिंग को पकड़ते हैं और उसके बाद से इन्हीं सारी चीज़ों से निपटने के लिए जो है इस तरह की कवायद यहाँ पर मेट्रो की तरफ से की जा रही है।
इस बीच I T B P के छावला कैंप में विदेश से लौटे और निगरानी में रखे गए लोगों का टेस्ट नेगेटिव पाया गया। ये लोग अपने अपने घरों के लिए निकल गए। दूसरी तरफ आई I T Delhi के प्रशासन ने छात्रों से कहा कि वो हॉस्टल खाली कर दें। कोरोना वायरस के कहर की वजह से जे एन यू और जामिया ने भी पढ़ाई बंद कर दी है। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो पांच शहरों में कई एहतियाती कदमों के तहत कई तरह की पाबंदियां लगाई गई हैं। मुंबई, नवी मुंबई, पुणे, पिंपरी चिंचवड़ और नागपुर में भी सभी जिम, थिएटर और स्विमिंग पूल बंद रहेंगे। पुणे और पिंपरी चिंचवड़ के जिन स्कूलों में परीक्षा है, उनके अलावा सभी स्कूल बंद रहेंगे।
थिएटर्स बंद रखे, मॉल्स अभी जो कैसे है कि जहाँ पर ज़रूरतमंद जो रोज़ की ज़रूरत की जो चीज़ें होती है वो बंद रखना भी कठिन है, लेकिन ख़ास तौर पर थिएटर्स और क्या बोलते हैं जिम्नाशियम्स, ये हमने बंद रखने का, और स्विमिंग पूल्स, ये तीन हमने बंद रखने का निर्णय लिया है।
महाराष्ट्र में अब तक कोरोना के सत्रह पॉजिटिव केस कंफर्म हैं। महाराष्ट्र में एक सौ तैंतीस संदिग्ध मरीज राज्य के अलग अलग अस्पतालों में भर्ती हैं। मुंबई, पुणे और नागपुर एयरपोर्ट पर अब तक एक लाख साठ हजार एक सौ पचहत्तर लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है।
महामारी वगैरह शब्द का प्रयोग ना करे तो अच्छा है, ऐसी कोई स्थिति नहीं है। सिर्फ एक घबराहट नहीं होनी चाहिए और जैसे मैंने कहा कि सुरक्षा लेना हमेशा एक अच्छी बात होती है, इसीलिए हमने जो भी कुछ कदम उठाए हैं मैंने सब लोगों के सामने आपके माध्यम से रखा हूं, मैं रखे हैं।
उद्धव ठाकरे ने कहा कि ट्रेनों और बसों की आवाजाही को रोकना संभव नहीं, लेकिन उन्होंने लोगों से बेहद जरूरी होने पर ही सफर करने की अपील की।
त्यात अधिक राज्य।
पुनीत शर्मा और रामकिंकर सिंह के साथ कमलेश सुतार, मुंबई, आज तक।
कोरोना का खतरा पूरे देश पर मंडरा रहा है। इसके वायरस की चपेट में आने वाले राज्यों की संख्या बढ़ती जा रही है। यही वजह है कि कई राज्यों ने इसे महामारी घोषित करने के साथ साथ स्कूल कॉलेजों को बंद करने का भी ऐलान कर दिया है।
भारत में लग गया है कोरोना Curfew. उत्तर से दक्षिण तक मचा है हड़कंप, पूर्व से पश्चिम तक बजी है खतरे की घंटी। पल पल कोरोना के मरीजों के बदलते जा रहे हैं आंकड़े। दिल्ली से सटे यूपी में भले ही कोरोना को महामारी नहीं घोषित किया गया है, लेकिन जैसे महामारी से निपटने की तैयारी होती है वैसी ही तैयारी का दावा है यूपी सरकार का।
हमारा प्रयास है कि हर जनपद में, जैसे हम लोगों ने पिचहत्तर हमारे जनपद हैं, पिचहत्तर जनपदों में हम लोगों ने प्रत्येक जनपद में आइसोलेशन वार्ड बनाया है। आइसोलेशन वार्ड में हमारे पास जनपद स्तर पर आठ सौ बीस बेड पहले से ही हम लोगों ने आरक्षित रखे हुए हैं।
योगी सरकार ने एहतियातन सबसे पहले स्कूलों को बंद करने का फैसला किया।
यू पी के सभी स्कूल और कॉलेज बाईस मार्च तक बंद रहेंगे। मेडिकल कॉलेज में एम बी बी एस तक की कक्षा नहीं चलेगी। हालांकि जहां परीक्षाएं चल रही हैं वहां ये आदेश लागू नहीं होगा। कोरोना वायरस के चलते पी एम मोदी का गुजरात दौरा रद्द हो गया है। पी एम मोदी इक्कीस और बाईस मार्च को गुजरात जाने वाले थे। गुजरात की सरकार ने भी कोरोना से बचने के लिए कई कदम उठाए हैं। कोरोना का खौफ ऐसा है कि कोई भी राज्य जोखिम उठाना नहीं चाहता। उत्तराखंड सरकार के तीन साल पूरे होने का कार्यक्रम भी रद्द कर दिया गया। कोरोना के खतरे को देखते हुए राज्य में सभी स्कूलों को इकतीस मार्च तक बंद करने का ऐलान किया गया। नैनीताल के मशहूर शेरवुड बोर्डिंग कॉलेज से लेकर सभी स्कूल कॉलेजों पर ताला लग गया है।
हमने अभी एहतियातन तौर पर तमाम जो हमारे स्कूल हैं उनको इकतीस मार्च तक के लिए बंद कर दिया है। अभी लगातार हम रोज़ इसके लिए नियमित रूप से बैठ रहे हैं और आगे भी उसमें क्या कार्रवाई करनी है उस पर हम लोग निरंतर विचार करते हैं और आवश्यकता पड़ने पर ज़रूरत के मुताबिक निर्णय भी ले रहे हैं।
कोरोना वायरस का साम्राज्य धीरे धीरे देश में फैलता जा रहा है। बिहार में भी नीतीश सरकार मुस्तैद है। कोरोना के खतरे को देखते हुए स्कूलों, कॉलेजों और कोचिंग संस्थानों को इकतीस मार्च तक बंद करने का फैसला लिया गया। कोरोना का डर ऐसा है कि आर जे डी ने भी राजगीर में आज और कल होने वाले प्रशिक्षण शिविर को रद्द करने का फैसला लिया। वहीं हरियाणा में सभी स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में इकतीस मार्च तक छुट्टी दे दी गई है, जहां पहले ही कोरोना को महामारी घोषित किया जा चुका है। जबकि जम्मू में सभी शैक्षणिक संस्थानों को इकतीस मार्च तक बंद रखने का आदेश दिया गया है। जम्मू के किश्तवाड़ में कोरोना वायरस के प्रकोप से बचने के लिए धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है और श्रीनगर में सभी स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन सेंटर इकतीस मार्च तक बंद रहेंगे। पंजाब में भी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। यहां पर कोरोना को हराने के लिए मॉक ड्रिल की जा रही है। ओडिशा में कोरोना को आपदा घोषित कर दिया गया है। ओडिशा के सभी स्कूल और सिनेमा हॉल को बंद करने के आदेश दिए गए हैं। कोरोना का खौफ दक्षिण के राज्यों में सिर चढ़कर बोल रहा है। सबसे ज्यादा खतरा केरल में है। यहां कोरोना वायरस के तीन और नए मामले सामने आए हैं। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में स्कूलों को इकतीस मार्च तक बंद कर दिया गया है। जाहिर है कोरोना के खतरे से निपटना आसान नहीं, लेकिन उम्मीद है कि जागरूकता और जरूरी कदम उठाकर भारत इस पर जल्द काबू पा सकेगा। लखनऊ से नीलांशु शुक्ला, पटना से रोहित सिंह, नैनीताल से लीला सिंह बिष्ट के साथ आज तक ब्यूरो।